पहला सवाल, यू पी आई का उपयोग कर फंड ट्रांसफर की सीमा क्या है? मतलब ये हुआ कि आप एक बार में यू पी आई का इस्तेमाल कर कितना अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज आपको ये पता होना चाहिए कि यू पी आई का फुल फॉर्म क्या होता है। यू पी आई का फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। चलिए अब इसके ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है बीस हजार, दूसरा ऑप्शन है दस हजार, तीसरा ऑप्शन है पचास हजार और चौथा ऑप्शन है एक लाख। तो जो मैक्सिमम अमाउंट हम लोग यू पी आई का इस्तेमाल करके ट्रांसफर कर सकते हैं उसका आंसर है एक लाख। क्वेश्चन नंबर टू, दुनिया का सबसे बड़ा भारतीय झंडा हाल ही में भारत के किस शहर में फहराया गया है? पहला ऑप्शन आपके पास हैदराबाद, दूसरा ऑप्शन है गुवाहाटी, तीसरा ऑप्शन है बेंगलुरु और चौथा ऑप्शन है चंडीगढ़। पवन कल्याण जी जो कि जनसेना पार्टी के संस्थापक है, उन्होंने इस झंडे को हैदराबाद में फहराया है, जिसकी लेंथ एक सौ बाईस फीट है और विड्थ है एक सौ तिरासी फीट। तो सही उत्तर क्या होगा? हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर थ्री, शौचालय के निर्माण के संदेश को फैलाने के लिए असम सरकार द्वारा शुरू किए गए मिशन का आपको नाम बताना है। पहला ऑप्शन है मिशन संभव, दूसरा ऑप्शन है मिशन स्वच्छता, तीसरा ऑप्शन है मिशन स्वावलंबी, चौथा ऑप्शन है मिशन सुरक्षा। सर्ब आनंद सोनवाल जो कि सी एम है असम के, उन्होंने मिशन संभव को शुरू किया है, जिसका मेन मकसद है शौचालय के निर्माण के संदेश को तैंतीस डिस्ट्रिक्ट में फैलाना। असम में टोटल तैंतीस डिस्ट्रिक्ट है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, यातायात के प्रबंधन के लिए डिजिटल डिस्प्ले के साथ स्वचालित स्पीड गन कैमरे स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर भारत का पहला शहर बन गया है? पहला ऑप्शन है आपके पास पटना, दूसरा ऑप्शन है इंदौर, तीसरा ऑप्शन है न्यू दिल्ली, चौथा ऑप्शन है Chandigarh. Automatic speed gun camera install करने वाला जो पहला शहर है उत्तर भारत का वो है चंडीगढ़। इन कैमरों में नाइट विजन कैपेबिलिटी भी है, जिसका मतलब ये हुआ कि ये दिन और रात दोनों समय गाड़ियों का स्पीड रिकॉर्ड कर पाएगा, जिससे जो चंडीगढ़ की यातायात की पुलिस है उन्हें इसका काफी ज्यादा फायदा मिलेगा चालान काटने के वक्त। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे वाराणसी में हाल ही में संकट मोचन मंदिर द्वारा शांति दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? पहला ऑप्शन आपके पास है शबाना आजमी, दूसरा ऑप्शन है आमिर खान, तीसरा ऑप्शन है जावेद अख्तर, चौथा ऑप्शन है राहुल बोस। संकट मोचन मंदिर से जिन्हें शांति दूत का अवार्ड मिला है उनका नाम है जावेद अख्तर, जो कि एक पोएट है, लिटरेचरर है, गीतकार है, ऑथर है और भी बहुत चीज है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। वर्तमान में रिजर्व bank डैश, मतलब आपको स्टेट का नाम बताना है, को छोड़कर भारत में सभी राज्य सरकारों को बैंकर के रूप में कार्य करता है। अगर आप इस क्वेश्चन को अगर इंग्लिश में पढ़ेंगे ना तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। Reserve bank acts as a banker to all state governments in India except, मतलब आपको उस स्टेट का नाम बताना है। पहला ऑप्शन आपके पास है सिक्किम, दूसरा ऑप्शन है मिजोरम, तीसरा ऑप्शन है नागालैंड और चौथा ऑप्शन है त्रिपुरा।
और इस सवाल का जो आंसर है वो है सिक्किम। ये ऐसा इसलिए क्योंकि सिक्किम जो है भारत से उन्नीस सौ पचहत्तर में जुड़ा है और आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर एफ के अंतर्गत इसे कुछ स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। दो lane bi directional Silkyara band Barkot सुरंग किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? पहला ऑप्शन है आपका उत्तराखंड, दूसरा ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, तीसरा ऑप्शन है असम और चौथा ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। तो चार दशमलव पाँच तीन एक किलोमीटर लंबी बाई डायरेक्शन सिलक्यारा बैंड बरकोट सुरंग जिस स्टेट में स्थापित किया जाएगा उसका नाम है उत्तराखंड। तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है, आपको डेट बताना है कि कौन सी तारीख को मनाया जाता है। पहला ऑप्शन है ग्यारह मार्च, दूसरा ऑप्शन है आठ सितंबर, तीसरा ऑप्शन है इक्कीस दिसंबर और चौथा ऑप्शन है दो अप्रैल। इसका जो सही आंसर है वो है आठ सितंबर और इसे पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ में मनाया गया था। उन्नीस सौ सड़सठ में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस पहली बार मनाया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। शोधकर्ताओं ने हाल ही में भारत के निम्न में से किस राज्य में क्रेमपुरी नामक विश्व की सबसे लंबी बलुआ गुफा का पता लगाया है? तो आपको स्टेट का नाम बताना है। पहला ऑप्शन आपके पास मणिपुर है, दूसरा अरुणाचल प्रदेश, तीसरा मेघालय और चौथा असम। तो ये क्रेमपुरी नामक जो गुफा है वो है चौबीस हजार पाँच सौ तिरासी मीटर लंबी है और ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी गुफा है और ये जिस स्टेट में पता लगाया गया है उस स्टेट का नाम है मेघालय और ये दो हज़ार सोलह में पता चला है इस गुफा के बारे में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें।